हेलो फ्रेंड्स, मैं Hardeep Singh from the Gati group of classes आप सभी का स्वागत करता हूं। गाइज, आज का वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो है हमारी paintings of Pahari school of art. इसके ओरिजिन और डेवलपमेंट के बारे में हम ऑलरेडी एक वीडियो बना चुके हैं, जो कि लिंक आपको जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। गाइज, आप हमारे चैनल पे जो है वो क्लास टेंथ का मैथ्स और क्लास टेंथ की एसएस के बारे में भी आसानी से पढ़ सकते हैं, जो कि बहुत ही इजी लैंग्वेज में आपको समझाया जाता है। तो गाइस, शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना किसी टाइम को वेस्ट किए। अभी देखते हैं paintings of Pahari school of art. सबसे पहली जो आपकी पेंटिंग है that is Krishna with gopis. तो इसका जो आर्टिस्ट है वो है मनकू। बेटा इसकी पेंटिंग थोड़ी सी क्लियर नहीं है क्योंकि ये इसी तरह की हमें भी मिली है। तो अभी शुरू करते हैं कृष्णा विद गोपीज। इसके जो टाइटल है वो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। आर्टिस्ट जो है इसके मनकू हैं, पीरियड इसका है 1730 एडी और स्कूल जो है that is Basohli school of art. Medium इसका टेम्परा। बेटा टेम्परा हमने राजस्थानी स्कूल ऑफ आर्ट के बारे में भी हमने पढ़ा हुआ है और इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। तो आप वहां से जो है वो पूरा का पूरा जो है टेम्परा स्कूल के बारे में कि किस तरीके से टेम्परा टेक्निक को यूज किया जाता था आप वहां पे देख सकते हो। कोर्टसी जो है वो है national museum of art New Delhi. ये हमने पहले भी बात की है कि तकरीबन जो मिनिएचर पेंटिंग्स हैं वो सारी की सारी national museum of art New Delhi में ही पड़ी हैं। सब्जेक्ट मैटर की बात करें तो ये एक सीरीज की ही पेंटिंग है जो कि जयदेव जी ने बनाई है फ्रॉम द गीत गोविंदा, है ना। गीत गोविंदा सीरीज जो थी वो एक जयदेव जी ने है जो बनाया हो, उसी से लेके ये पेंटिंग जो है वो बनाई गई है। Love of Krishna and Radha ji जो है वो यहाँ पे शो किया गया है, ठीक है ना। मतलब मैं बार बार यही चीज बोल रहा हूँ, पिछली वीडियो में भी यही चीज बोली थी कि ये जो प्यार है वो परमात्मा के बीच और एक भगत के बीच, भगवान और भगत के बीच का प्यार जो है वो डिपिक्ट कर रहा है। अभी देखते हैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन। यहाँ पे आठ गोपी जो है वो कृष्ण जी के आसपास खड़ी हुई दिखाई गई हैं, ठीक है ना। एक गोपी जो है वो अपने जो घुटने हैं उस पे बैठी है और अब जो कृष्ण जी हैं उनके जो पैर है उसको टच कर रही है, ठीक है ना। और एक जो है वो उनके सामने ही खड़ी है जो कि अपने हाथ जोड़ के खड़ी है, शायद वो कुछ उनको रिक्वेस्ट कर रही है या कुछ कर रही है। और एक ने उसके पीछे जो है उसकी दासी खड़ी है जिसने एक कोई भी आ, भी मान लेते हैं हम उसको कि एक पंखा टाइप जो चीज है और उसको हम बोलते हैं कि वो पकड़ा हुआ है उसने, है ना। एंड जो ये मेन जो फिगर है इसको हम राधा जी की फिगर भी मानते हैं। दो गोपीज और दिखाई गई हैं जो कि एक दूसरे के साथ यहाँ पे जो है वो बात करते हुए दिखाई दी हैं, ठीक है ना। साथ ही में एक और है जो कि एक चौरी पकड़ी हुई है, इसको हम बोलते हैं चौरी, ठीक है ना। मतलब कि एक पंखा टाइप है, ठीक है ना, वो दिखाया गया है यहाँ पे। और साथ ही में देखेंगे कि कोई भी ऐसी गोपी नहीं है कि जो कृष्ण जी की अटेंशन लेना चाहती है, वो क्या करना चाहती है, उनको खुश करना चाहती है, ठीक है ना। और यहाँ पे देखेंगे अभी फीचर्स के बारे में, कृष्ण जी ने क्राउन पहना हुआ है जिसको अलग अलग पंखों के साथ डिजाइन किया गया है, है ना। उन्होंने गोपीज जो है उन्होंने ऑर्नामेंट्स पहने हुए हैं, ग्रीन बीटल्स कलर की जो माला है वो पहनी हुई है उन्होंने, है ना। तो कृष्ण जी को जो है वो ब्लू कलर में दिखाया गया, वो हमें पता ही है ब्लू कलर उनका क्यों हुआ, क्योंकि बचपन में वो अपनी बॉल के साथ खेलते खेलते नदी में चले जाते हैं और वहां पे जो शेषनाग जी हैं वो उनको अपना कलर दे देते हैं। और कॉस्ट्यूम जो है वो काफी ब्राइट कलर के जो है वो यहाँ पे बनाए गए हैं, जैसे कि देख सकते हो आप रेड कलर का यूसेज है। और कृष्ण जी को हमेशा ही येलो गारमेंट्स मीन्स इसको हम बोलते हैं पीताम्बर, ठीक है ना, उसमें दिखाया गया है। और लोटस शेप्ड आईज यहाँ पे गोपीज की सभी की दिखाई दी दे रही हैं। बॉडीज जो है वो काफी छोटी हैं, उस पर फोक आर्ट का काफी जो इन्फ्लुएंस हमें दिखाई देता है। साथ ही में हैंड्स और फीट्स जो गोपीज के हैं यहाँ पे बनाए गए हैं, उसको आ, उनके हाथों को हमने पहले भी बात की है कि सभी गोपीज जो हैं उनके हाथों पे मेहंदी लगी हुई है ना, उनकी जो फिंगर्स के टिप्स हैं उस पे हमें आ, दिखाई दे रहा है कि रेड कलर का कुछ लगा हुआ है ना। तो अभी इनेमल कलर्स जो है वो यहाँ पे क्वालिटी जो है उसको शो किया गया है। तो अभी यहाँ पे देखेंगे कंपोजिशन, फोरग्राउंड जो है वो उसमें यमुना रिवर बनाया गया है यहाँ पे, ठीक है ना। और साथ ही में यहाँ पे हम देखेंगे डिफरेंट शेप्स ऑफ लीव्स जो है वो हमें राइट साइड यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे एक और चीज है दैट इज होरिजोन लाइन जो है वो at the back of the main figures है ना, यहाँ पे एक मेन फिगर्स पे हमें दिखाई दे रही है होरिजोन लाइन जिसमें ट्रीज दिखाई दे रहे हैं हमें। ब्यूटी ऑफ नेचर जो है वो डिपिक्ट की गई है यहाँ पे, वाइब्रेंट ऑरेंज कलर का यूज किया गया है बैकग्राउंड में भी, और अगर साथ में देखें तो जो उसका बॉर्डर है वो भी बनाया गया है इसी तरीके से। पर्सपेक्टिव दिखाने की कोशिश की गई है लेकिन इतना नहीं दिखा पाए, लेकिन यहाँ पे पर्सपेक्टिव दिखाई दे रहा है कि भाई पेड़ काफी ज्यादा दूर है तो इसलिए वो फिगर से छोटे बनाए गए हैं, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे उन्होंने पर्सपेक्टिव दिखाते हुए कुछ गलती कर दी है कि जो पेड़ है वो काफी हद तक फिगर्स के साइज का ही बना दिया है, ठीक है ना। अभी देखेंगे अपनी दूसरी पेंटिंग जो है और लास्ट पेंटिंग है Nand Yashoda and Krishna with kinsman going to Vrindavan. Artist जो है इसके वो नैनसुख हैं, ठीक है ना। ये एक ऐसा एपिसोड है बेटा, इसको याद रखना है आपने कि बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है, ठीक है ना। आर्टिस्ट इसके हैं नैनसुख और पीरियड देखेंगे 1785 से लेके 90 एडी है। स्कूल इसका है कांगड़ा स्कूल ऑफ आर्ट और मीडियम इसका है टेम्परा, अगेन वही बात, और कोर्टसी भी सेम है National Museum of Art New Delhi. Subject matter की बात करें तो यहाँ पे भगवत पुराण का एक एपिसोड है उसको लिया गया है यहाँ पे, ठीक है ना। और अभी देखते हैं डिस्क्रिप्शन क्या है। लोग जो है वो नंद जी को फोर्स करते हैं कि भाई आप जो है वो गांव छोड़ के हमारे साथ चलो, क्योंकि कंस जो है वो कॉन्टिन्यूसली कृष्ण जी को मारने की कोशिश कर रहा है, हम लोग यहाँ से सभी चलते हैं। अभी कहाँ से कहाँ जा रहे हैं तो बहुत सारे लोग उनके साथ जो है वो खुद भी गोकुल छोड़ के वृंदावन की ओर जा रहे हैं, ठीक है ना।
नंद जी को यहाँ पे बुलक कार्ट पे बैठे हुए दिखाया गया है। ये है नंद जी और साथ ही में यहाँ पे कृष्ण जी, बलराम जी, यशोदा जी, है ना, ये सभी भी यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना। तो ये उनके जो step father, mother, foster mother है ना, वो सारे के सारे दिखाई दे रहे हैं। बेटा एक बात याद रखना, फोस्टर मदर वो होती है जो सिर्फ बच्चे को दूध पिलाती है, ना ही जन्म देती है ना ही पालती है, वो सिर्फ दूध पिलाती है, वो है फोस्टर मदर, ठीक है ना। ऑल सभी के सभी फिगर्स को दिखाया गया है कि उन्होंने अपने कपड़े साथ में उठाए हुए हैं। ऑब्वियस सी बात है बेटा, एक जगह से दूसरी जगह जाएंगे तो अपने कपड़े साथ ही लेके जाएंगे ना। उन्होंने अपने सर पे गठड़ी उठाई हुई है, ये देखो ये ब्लैक कलर की गठड़ी दिखाई दे रही है हमें, ठीक है ना, साथ में व्हाइट कलर की गठड़ी है, ये ब्राउन कलर की गठड़ी है, ये चीजें हमें वहां पे दिखाई दे रही है, ठीक है ना। और साथ ही में अभी हम बात करेंगे, कुछ लेडीज ने जो है वो जार उठाए हुए हैं, हो सकता है उसमें पानी हो, हो सकता है कुछ खाने के लिए हो, और स्पिनिंग व्हील भी हमें साथ में दिखाई दे रहा है। ये देखो स्पिनिंग व्हील जो है वो उन्होंने अपने साथ में उठाया हुआ है। और साइड प्रोफाइल फेसेस हमें सारे के सारे दिखाई दे रहे हैं। लैंडस्केप जो है वो डिफरेंट ट्रीज यहाँ पे हमें दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पे पर्सपेक्टिव को काफी हद तक जो है वो डिपिक्ट कर दिया गया है। और यहाँ पे पत्तों की डिटेल्स जो है वो बनाई गई हैं, पत्थरों के पास देखो वो घास जो है वो इतनी सारी घास भी यहाँ पे बनाई गई है। अभी देखेंगे काउस जो हैं उसको डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में, डिफरेंट डिफरेंट साइज में बनाया गया है। उनके जो सींग हैं वो भी अलग-अलग साइज में बनाए गए हैं। एनाटॉमिकल डिटेल्स जो है उन पे ध्यान दिया गया है। डेलिकेट्स लाइंस हैं, ठीक है ना, लाइंस बहुत ज्यादा बोल्ड कलर जो है वो नहीं यूसेज किया गया। कलर स्कीम के बारे में बात करेंगे, ना ही बहुत ज्यादा ब्राइट है ना ही बहुत ज्यादा डल है, ठीक है ना। और बैकग्राउंड जो है वो तकरीबन तकरीबन पीच कलर की दिखाई गई है, ठीक है ना। स्काई ब्लू रिवर भी हमें पीछे दिखाई दे रही है पेड़ों के पीछे, और लाइट ऑकर कलर का ग्राउंड है। और कैटल जो है वो अर्दन कलर में बनाई गई है, लेकिन जो फिगर्स हैं वो काफी ब्राइट कलर में बनाई गई हैं ताकि वो मेन ग्राउंड से निकल के बाहर आ जाएं और उन पे फोकस बना रहे, ठीक है ना। तो गाइज आज की हमारी वीडियो यहीं तक थी और यही हमारी दो पेंटिंग थी। और गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट्स के साथ, और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि आपको हर वीडियो पूरे टाइम पे पहुंचती रहे। Thank you very much guys, bye bye everyone.